जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। 30 दिसंबर महाशुभ योग सफला एकादशी। गुरुवार यह एकादशी बेहद ही शुभ है। इस दिन भगवान विष्णु के सामने तुलसी के पत्ते अर्पण करें। एकादशी का व्रत करने से हमारी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। जो व्यक्ति सच्चे मन से भगवान विष्णु का आह्वान करते हैं, उनके सामने बैठ करके अपनी मनोकामना बोल करके उपाय करते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। भगवान श्री कृष्ण प्रसन्न होकर के पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद देते हैं। एकादशी के दिन सुबह उठते ही स्नान करें। उसके बाद में आप सूर्यदेव को अर्घ दें। सूर्यदेव को अर्घ देने के बाद में अब जब सूर्यदेव को अर्घ दे रहे हो उस समय सूर्य के मंत्रों का जाप करना है। उसके बाद में सूर्यदेव की तरफ एक दीपक आपको जला देना है। दीपक जलाने के बाद में आप भगवान विष्णु के सामने अपनी मनोकामना बोल करके संकल्प करना है, हाथ में जल लेकर के। एक कटोरी में गंगा जल आपको डालना है और उसमें 11 तुलसी के पत्ते आपको डाल लेने हैं। 11 तुलसी के पत्ते आपको डाल करके साइड में रख देना है। एक लोटे में जल डालें, उसमें थोड़ी सी हल्दी, चने की दाल डाल करके बृहस्पतिवार की कथा का श्रवण करें। एकादशी के दिन गुरुवार का पढ़ना बेहद ही शुभ माना जाता है। ऐसा योग काफी सालों के बाद में पड़ता है। भगवान के सामने आप बैठ करके संकल्प करें और तुलसी के पत्ते भगवान को अर्पण करें। इससे आपकी पुत्र की मनोकामना जरूर पूरी होगी। भगवान के सामने दीपक जला करके देवकी सुत गोविंदम वासुदेवम जगतपते देहि में तनम कृष्णम त्वामम शरणगतम ऐसा बोल करके भगवान के सामने 11 तुलसी के पत्ते आपको चढ़ा देने हैं। वही बैठ करके आपको एकादशी की कथा का श्रवण करना है। एकादशी की कथा का श्रवण करने के बाद में भगवान को भोग लगाएं और तुलसी के पत्तों के साथ में आप जो है प्रसाद के रूप में भगवान का भोग जरूर खाएं। आपकी मनोकामना पूरी होगी। इस दिन गौ माता का पूजा का विशेष महत्व है। गुरुवार है तो बृहस्पति की पूजा के साथ साथ इस दिन गौ माता का पूजन भी करना चाहिए। गौ माता के सामने आप हाथ जोड़ करके प्रार्थना बोलें, अपनी मनोकामना बोलें और इस दिन एक पीला वस्त्र लेकर के गौ माता को उड़ा दें। हाथ में गुड़ रख करके गौ माता को खिलाएं। इससे आपकी पुत्र संतान की मनोकामना अवश्य पूरी होगी। एकादशी का व्रत सभी व्रतों में श्रेष्ठ माना गया है। जो व्यक्ति भगवान विष्णु के सामने एकादशी के व्रत का संकल्प करते हैं, कथा पढ़ते हैं, व्रत करते हैं, उनकी हर मनोकामना पूरी हो जाती है। इस प्रकार से आप ये उपाय करेंगे तो आपको अवश्य ही लाभ मिलेगा। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को दबा के ऑल को दबाएं मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। भगवान विष्णु आप सभी की मनोकामना पूरी करें। तो बड़ी एकादशी है और महाशुभ योग है। साल 2021 की आखिरी एकादशी है, उसके बाद में 2022 में एकादशी का पर्व पड़ेगा। तो भगवान विष्णु के सामने बैठ करके आप ये उपाय जरूर करें, आपकी मनोकामना पूरी होगी।